तो welcome crypto users, एक नए शानदार Video में आप लोगों का स्वागत है। इजराइल ईरान के गतिरोध के बीच भी मार्केट में ग्रोथ देखने को मिल रही है। मार्केट ज़रूर क्रैश हुआ था, लेकिन रिकवरी करते हुए मार्केट ने फिर से एक ज़बरदस्त बूस्ट दिया है। और ऐसे में इन्वेस्टरों को अब भरोसा ये हुआ है कि भले ही दुनिया भर में गतिरोध चलते रहे, लेकिन मार्केट में कहीं ना कहीं ग्रोथ पोटेंशियल है और अभी भी Investor रिस्क लेने के लिए तैयार है और कहीं ना कहीं रिस्क से ही इसको होता है। और वैसे ही मार्केट को लग रहा है कि कहीं ना कहीं मार्केट में कुछ Crypto करेंसी बड़े बूस्ट के साथ, मार्जिन के साथ आगे की तरफ जाएगी। तो एक Investor है, एक शीर्ष टॉप Crypto एडवाइज़र है, उन्होंने 10 ऐसी Crypto निकाली है आप लोगों के लिए जिसमें ग्रोथ पोटेंशियल काफ़ी है और उसमें उन्होंने Shiba Inu का भी नंबर लगाया है कि Shiba Inu यहाँ पर एक अच्छे मुकाम पर जाएगी और Shiba Inu सभी जीरो यहाँ पर किल कर देगी। तो आइए उनका यहाँ पर ओपिनियन पढ़ लेते हैं कि क्या कुछ कह रहे हैं Investor और कहाँ तक Shiba Inu को पहुँचा रहे हैं, साथ ही कौन-कौन सी 10 Crypto करेंसी उन्होंने सुझाव दी है। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना इस टाइप के Video पाने के लिए। देखिए यहाँ पर अगर आप देखें, investor set price target top 10 cryptos sees Shiba Inu hitting 0.05, यानी कि 5 सेंट तक का Price Shiba Inu का हिट करने के बारे में बताया जा रहा है। बताया गया है कि Crypto करेंसी एक Investor है बेन, उन्होंने बिटकॉइन सहित Shiba Inu, सोलाना और कुछ 10 Crypto करेंसी का यहाँ पर प्रेडिक्ट दिया है, जिसमें बोला गया है कि ईरान इसराइल वॉर के बीच मार्केट एक तरीके से ऊपर की दिशा में जा रहा है और ये चलता ही जाएगा, जिससे Crypto सहित अलग-अलग साधनों की कीमतों में भारी गिरावट आई है। लेकिन डेटे से पता चला है कि मार्केट ने फिर से रिकवरी करी है और ये जो घाटा अचानक से बहुत तेज़ी से हुआ था वो घाटा वापस उसने पाट लिया है, यानी कि उसको बराबर करने का प्रयास किया है। हालांकि भारी गिरावट के बावजूद बाजार पर नज़र रखने वाले लोग यहाँ पर होप, यहाँ पर होप क्रिएट करे हुए, उनको लग रहा है कि कहीं ना कहीं मार्केट में एक सेंटिमेंट बन रहा है जो आशावादी की तरफ, एक बड़ी रैली की तरफ जो है हॉरिजेंट कर सकता है। और कुछ लोगों को अनुमान है कि बहुप्रतीक्षित रैली इस साल हो सकती है, ठीक है। साथ ही 2025 एंड तक अपने चरम पर Shiba Inu की Price पहुंच सकती है। तो दो बातें बहुत इंपॉर्टेंट हैं कि इतने गतिरोध होने के बावजूद यहां पर बताया गया है कि Shiba Inu सहित इन Crypto करेंसी या Crypto मार्केट में एक बहुप्रतीक्षित पंप रैली यहां पर बन रही है, उसके सेंटिमेंट बन रहे हैं, साथ ही उसकी पूरी प्लानिंग बन रही है और 2025 कहीं ना कहीं Crypto मार्केट के लिए एक बड़े पंप के लिए जाना जाएगा, जहां पर कई एक्सपर्ट की तरफ से इससे पहले भी मैंने बताया था कि बिटकॉइन लगभग लगभग आपने देखा होगा तो मतलब डेढ़ लाख डॉलर से लेकर तीन लाख डॉलर का बिटकॉइन हिट करने का टारगेट यहाँ पर बताया गया था। अब इन्होंने कौन कौन सी Crypto करेंसी ली है, तो Top 10 Crypto करेंसीज में उन्होंने यहाँ पर ली है लाइक btc, इसके अलावा Shiba Inu, Dogecoin, Ethereum, Solana, Aventure और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई यानी कि ईएफटी और बाइनेंस कॉइन, टोन कॉइन और कोट्रैक्स। ये कुछ 10 कॉइन यहाँ पर इन्होंने शामिल करे हैं जो सबसे ज़्यादा तेज़ी से इस मार्केट में बढ़ेगी। सबसे पहले तो आप देख लीजिए मार्केट के सेंटीमेंट के हिसाब से उन्होंने बताया है कि मार्केट में बड़े बूस्ट रहेंगे और ये 10 Crypto करेंसी उनके हिसाब से बहुत ज़्यादा पंप करने वाली है, जिसमें Shiba Inu भी शामिल है। अगर इनके टारगेट को हम माने तो यहाँ पर बताया गया है कि बिटकॉइन इन्वेस्टरों की पसंद बनेगा और साथ ही प्रीमियम Crypto एसेट अस्सी हज़ार से लेके एक लाख डॉलर के लेवल तक बढ़ जाएगा। बिटकॉइन के अस्सी हज़ार डॉलर तक संभावित उछाल के लिए एसेट्स को इक्कीस इकसठ हज़ार डॉलर की मौजूदा कीमत से उनतीस परसेंट ही रैली दिखाने की आवश्यकता है। और विशेषज्ञों को मार, मार्केट कैप के हिसाब से दूसरी सबसे बड़ी Crypto करेंसी इथेरियम के लिए कोई लक्ष्य निर्धारित नहीं किया है। यहाँ पर एक चीज़ समझना, कोई लक्ष्य निर्धारित नहीं किया है क्योंकि इथेरियम में एक ऐसा पोटेंशियल है, आपको मैं बता दूं कि इधर ईटीएफ लॉन्च हुआ है और इथेरियम में बताया गया था 2.2 बिलियन यूएस डॉलर का एक तरीके से यहाँ पर इन्वेस्टमेंट आएगा और बताया गया है कि इथेरियम या तो पाँच हज़ार डॉलर या तो बीस हज़ार डॉलर और दस हज़ार डॉलर के हिट भी मार सकता है। और जहाँ तक मैं अपनी अनुभव के हिसाब से कह सकता हूँ कि जो इथेरियम कॉइन रहेगा ना, इस लॉन्चिंग के बाद इस 2024 के एंड और 25 तक इथेरियम आप पच्चीस हज़ार या तीस हज़ार डॉलर को लेवल को टच करते हुए देखोगे, एटीएच बनेगा इसका। हालांकि फिर उसके बाद नीचे आएगा मार्केट, वो फिर से दस हज़ार के करीब आ जाएगा, लेकिन हाईएस्ट जो इथेरियम के स्कोर रहेगा वो यही रहेगा। और अगर इन्वेस्टमेंट कर सकते हो तो देख लो यार आपके हिसाब से, हालांकि ये इन्वेस्टमेंट सलाह नहीं है, ये पर्सनल एडवाइस है, आप अपने हिसाब से रिसर्च ज़रूर कर लेना। बट इस टाइप से उम्मीद यहाँ पर बन रही है जो इथेरियम के साथ हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर कोई टारगेट ये भी सेट नहीं कर पा रहे। इथेरियम में वो पोटेंशियल है जो शायद कोई बता नहीं पाएगा। उधर हम Shiba Inu का टारगेट देखें तो Shiba Inu में ज़बरदस्त ग्रोथ, ज़बरदस्त उम्मीद यहाँ पर लग रही है इनको। और Shiba Inu का जो टारगेट है 0.05 से लेकर 0.09 दिस ईयर में हो सकता है, यानी कि सीधे पाँच सेंट से लेकर नौ सेंट तक 2024 में Shiba Inu कारोबार करेगा। और बेन द्वारा निर्धारित ये जो टारगेट है न्यूनतम लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए Shiba को अगर इस लेवल से आगे बढ़ना है जो आज का करंट Price है, तो लगभग तीन लाख अड़तीस हज़ार छः सौ तिरपन परसेंट का पंप ग्रोथ यहाँ पर Shiba Inu को दिखानी पड़ेगी, जो कि एक बड़ा सवाल है। हालांकि इतनी बड़ी पंपिंग और यहाँ से टारगेट यहाँ पर पहुँचाने के लिए 2024 शायद थोड़ा छोटा पड़ेगा, Shiba Inu को 25 का भी सहारा लेना पड़ेगा। लेकिन इस Crypto करेंसी ने छप्पन लाख परसेंट का रिटर्न दिया है।
छप्पन लाख या शायद 56 मिलियन परसेंट का रिटर्न दिया है। तो मेरे हिसाब से ये जो टारगेट है बहुत छोटा है और Shiba Inu में वो पोटेंशियल है कि एक बार जब बढ़ी ना तो ये टारगेट हिट कर देगी, क्योंकि अगर आप Shiba Inu के ग्रोथ पोटेंशियल देखोगे तो अचानक से मार्केट बढ़ा है हर बार, एक बार यहाँ, एक बार यहाँ, एक बार यहाँ। इस टारगेट को अगर आप देखें तो नया एटीएच बनाएगी Shiba Inu तो अचानक से बनाएगी और सब पॉइंट ध्वस्त कर देगी, और ये पोटेंशियल इसमें कहीं ना कहीं मैं देखता हूँ। हालांकि इसमें और भी Crypto करेंसी को बताया है जिसको आपको देखना चाहिए, अदर प्रेडिक्ट, जिसमें सोलाना के बारे में बताया गया है कि एस ओ एल छह सौ डॉलर से लेके एक हज़ार डॉलर के बीच चले जाएगा, ठीक है, क्योंकि सोलाना में मैं भी पोटेंशियल देखता हूँ। सोलाना एक ऐसी Crypto करेंसी है जिसको यहाँ पर बहुत तगड़ा प्रॉफिट मिलना है, क्योंकि सोलाना इकोसिस्टम के कोइन कहीं ना कहीं सोलाना को पूरा इनडायरेक्टली सपोर्ट कर रहे हैं। तो इसमें 600 से 1000 डॉलर का मादा है और साथ ही भारी पोटेंशियल है। इसके अलावा यहाँ पर डोज कॉइन, ए वी ए एक्स और एफ ई टी, साथ ही बाइनेंस को ट्रेड यहाँ पर बताया गया है करने के लिए, जिसमें ये टारगेट इनका हिट करता हुआ बताया गया है। जैसे डोज कॉइन 0.67 डॉलर, 1.45 डॉलर एवेक्स और तिरसठ डॉलर एफ ई टी और बी एन बी, ठीक है, यहाँ पर कुछ मैं गलत बता रहा हूँ, ठीक है, तो ये कुछ टारगेट है यहाँ पर। साथ ही टोन का भी, क्योंकि मैं टोन कॉइन को बहुत ज़्यादा मतलब संभावनाओं से भरा मान रहा हूँ। टोन कॉइन ने जिस टाइप से रिकवरी यहाँ पर दिखाई है, पंप किया है, तो टोन कॉइन में बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है। लोग एक्स आर पी, कार्डेनो को छोड़कर टोन कॉइन की तरफ शिफ्ट होते हुए दिख रहे हैं, जिस कारण से टोन कॉइन का जो प्राइस है दस डॉलर से छब्बीस डॉलर का बताया गया है, जो वर्तमान पाँच डॉलर चल रहा है। तो इसमें भी भारी ग्रोथ का जो है पोटेंशियल है। तो अगर आप तैयारी कर सकते हैं तो कर लीजिए यार, क्योंकि सी टी एक्स सी का भी यहाँ पर एक डॉलर तक का हिट का बताया गया है। तो कुल मिला के Shiba Inu सहित सभी कॉइन्स में बड़ा पोटेंशियल यहाँ पर बताया गया है, जो आप लोगों को जानना जरूरी है, क्योंकि ये पंप कहीं ना कहीं मार्केट को बड़े बूस्ट की तरफ लेके जाएगा और 24 और 25 बहुत ज़्यादा पोटेंशियल से भरा ईयर इन्होंने भी बताया है। तो I hope यार ये वीडियो बहुत ज़्यादा आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा, तैयारी करके रख लो। मिलते हैं नए Video में, नमस्कार। कोई सवाल है तो नीचे कमेंट्स करिए, और जो इन्होंने टारगेट बताया है इससे आप रिलेट करते हैं या नहीं, अपनी राय ज़रूर इन 10 Crypto करेंसी के बारे में दीजिएगा। नमस्कार।